तुर्की और पाकिस्तान के करीबी अजरबैजान के साथ बढ़ते तनाव के बीच आर्मेनिया ने स्वदेशी पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर, अनिर्दिष्ट मिसाइलों और गोला बारूद की खरीद के लिए भारत के साथ एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। बुधवार को आर्मेनिया और अजरबैजान ने एक दूसरे पर संघर्ष विराम समझौते का उल्लंघन करने का आरोप लगाया, जिससे इस महीने दो दिनों का संघर्ष समाप्त हो गया। रक्षा और सुरक्षा प्रतिष्ठान के सूत्रों ने पुष्टि की कि लगभग 2000 करोड़ रुपये मूल्य के सरकार से सरकारी अनुबंध पर इस महीने की शुरुआत में हस्ताक्षर किए गए थे। कई लोग अजरबैजान को तुर्की और पाकिस्तान के साथ उभरती धुरी के हिस्से के रूप में देखते हैं। उसने आर्मेनिया के खिलाफ युद्ध लड़ने के लिए तुर्की ड्रोन का इस्तेमाल किया है और जे एफ सत्रह लड़ाकू विमान खरीदने के लिए पाकिस्तान के साथ भी बातचीत कर रहा है। हाल के वर्षों में उनकी भौतिक दूरी के बावजूद आर्मेनिया, अजरबैजान और भारत पाकिस्तान के बीच एक अप्रत्यक्ष संबंध उभरा है। 2017 में तुर्की, अजरबैजान और पाकिस्तान ने एक त्रिपक्षीय मंत्री समझौते पर हस्ताक्षर किए थे, जिसने सुरक्षा सहयोग स्थापित किया और पिछले द्विपक्षीय सैन्य सहायता व्यवस्थाओं को आगे बढ़ाया। आर्मेनिया के साथ समझौते के रणनीतिक महत्व के अलावा निर्यातादेश स्वदेशी रक्षा उद्योग के लिए एक बढ़ावा है, क्योंकि भारत सरकार भारतीय हथियारों के निर्यात के मूल्य को बढ़ाने के लिए उत्सुक है। वित्त वर्ष 2021-22 में भारत का रक्षा निर्यात रिकॉर्ड तेरह हजार करोड़ रुपये तक पहुंच गया, जो लगभग पाँच साल पहले की तुलना में आठ गुना है। 2020 में नरेंद्र मोदी सरकार ने अगले पाँच वर्षों में एरोस्पेस और रक्षा वस्तुओं और सेवाओं में पैंतीस हजार करोड़ रुपये के निर्यात का लक्ष्य रखा था। ये 2025 तक रक्षा विनिर्माण में एक दशमलव सात पाँच लाख करोड़ रुपये के कारोबार का हिस्सा है, जिसे सरकार हासिल करना चाहती है। जनवरी में भारत ने ब्रह्मोस मिसाइलों की बिक्री के लिए फिलीपींस के साथ एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए थे। वर्तमान में भारत 75 देशों को रक्षा उपकरण निर्यात करता है और इसमें हथियार सिम्युलेटर, आंसू गैस लॉन्चर, टारपीडो लोडिंग तंत्र, अलार्म निगरानी और नियंत्रण, नाइट विजन मोनोकुलर और दूरबीन, हल्के वजन वाले टारपीडो और अग्नि नियंत्रण प्रणाली, बख्तरबंद सुरक्षा वाहन, हथियार का पता लगाने वाले रडार, उच्च आवृत्ति रेडियो, तटीय निगरानी रडार शामिल हैं।